नमस्कार, पंजाब केसरी डॉट कॉम देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सत्येंद्र शर्मा। लोकसभा का चुनाव चल रहा है, छह चरण की वोटिंग समाप्त हो चुकी है। बाकी के आखिरी चरण यानी कि सातवें चरण की वोटिंग एक जून को होनी है। राजनीतिक पार्टियां चुनावी मैदान में उतर चुकी हैं और एक जून की वोटिंग के लिए ताबड़तोड़ रैलियां कर रही हैं। अपने पक्ष में मतदाताओं को लुभाने के लिए कई सारे बयान भी दिए जा रहे हैं, कई सारे आरोप प्रत्यारोप भी जारी है। इसी कड़ी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल बिहार में थे, जहां पर उन्होंने कई जनसभा को संबोधित किया। प्रधानमंत्री मोदी ने जनसभा में अपने भाषण के दौरान tejashwi yadav, rjd और विपक्ष पर जमकर निशाना साधा। साथ ही उन्होंने कई सारे ऐसे मुद्दे उठाए जिसके बाद से अब संग्राम मच गया है। आपको बता दें कि tejashwi yadav पर उन्होंने कटाक्ष करते हुए कहा कि जितने भी भ्रष्टाचारी लोग हैं, चार जून के बाद उनका स्थान सिर्फ और सिर्फ जेल में होगा। इसके पहले पीएम मोदी ने rjd पर निशाना साधते हुए कहा था कि rjd वाले लालटेन लेकर के बिहार में घूमते हैं और सिर्फ एक ही परिवार रोशन होता है उस लालटेन से, बाकी के बिहार में अंधेरा छाया रहता है। पहले सुनिए पीएम मोदी ने तेजस्वी को लेकर के क्या कुछ कहा था।
बिहार के लोगों को एक और गारंटी दे रहा हूं, जिन्होंने बिहार के गरीबों को लूटकर नौकरी के बदले जमीन लिखवाई है, कान खोल के सुन लो, उनका भी जेल जाने का काउंटडाउन शुरू हो चुका है। ये जैसे ही ये हेलीकॉप्टर में चक्कर मारने का समय उनका पूरा होगा, जेल का रास्ता तय हो जाएगा। बिहार को लूटने वालों को एनडीए सरकार छोड़ेगी नहीं, और ये एनडीए की गारंटी है, मोदी की भी गारंटी है।
तो सुना आपने, पीएम मोदी के इसी बयान पर अब rjd नेता manoj jha का भी बयान सामने आया है और manoj jha ने पीएम मोदी के जवाब पर क्या कुछ कहा उसे आप सुने।
हमारे देश के प्रधानमंत्री गरिमा विहीन होते जा रहे हैं दिनों दिन, कोई गरिमा नहीं, अज्ञानता का भंडार, झूठ का पहाड़। क्या क्या बोल रहे थे कल जातियों का नाम लेकर के, और क्या कह रहे थे, tejashwi yadav को धमकी दे रहे थे।
कि चार जून के बाद जेल भेज देंगे। न्यायालय को भी मैनेज करने की सोच रहे हैं आप, कानून को अपने हाथ में लेंगे। इस देश में आपके और अमित शाह जी के अलावा आप सबको जेल भेजने की धमकी दे रहे हैं। तेजस्वी से परेशानी क्या है? तेजस्वी जी से परेशानी है ये परिवर्तन पत्र, जो नौकरी की बात करता है, रोजगार बढ़ाने की बात करता है, जो महंगाई घटाने की बात करता है, जो महिलाओं को एक लाख रुपया प्रतिवर्ष देने की बात करता है, जो रेलवे की भर्तियों की बात करता है, जो अग्निवीर के बदले सामान्य रिक्रूटमेंट फिर से हो उसकी बात करता है। तो पॉलिटिकली बात करिए प्रधानमंत्री जी, कहिए कि तेजस्वी से बेहतर करेंगे, लेकिन आप की चुप्पी आपराधिक है। कल भैंस मंगलसूत्र टोटी नोच लेगा, बिजली काट देगा, से आप कहां गिर गए? मुजरा, ये जुबान होती है। देश छोड़िए, हमने दुनिया में किसी प्रधानमंत्री को इतनी घटिया अशोभनीय भाषा का इस्तेमाल करते हुए नहीं देखा है। शर्म आनी चाहिए, चिंता हो रही है आपकी, क्या विमर्श को कहां ले जा रहे हैं? चुनाव आएंगे जाएंगे, पार्टियां सत्ता में आती हैं, विपक्ष में आती हैं, इतनी घटिया जुबान और फिर धमकी। मैं आपको यकीन के साथ कहता हूं कि ये गीदड़ भपकी नहीं चलेगी। मामला बहुत आगे चला गया है। प्रधानमंत्री जी, आपने अपने पद की गरिमा के साथ जैसा अन्याय किया है आज तक हमने नहीं देखा। सिर्फ इतना कहूंगा, झूठ बोलना बंद करिए प्रधानमंत्री जी। आपके हाथ में हमारी ये किताब सुरक्षित नहीं है। जब तेजस्वी कहते हैं कि आप आरक्षण खत्म कर रहे हो, तो आपको खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे करने लगते हैं। आप आरक्षण कैसे खत्म कर रहे हैं आप बताओ। आर्टिकल पंद्रह और सोलह सरकारी नौकरी में आरक्षण की बात करता है, आपने सरकारी नौकरियां खत्म कर दी, तो आरक्षण कहां? क्या ये संविधान का खात्मा नहीं है? इस पर जवाब दीजिए। जब हम कहते हैं कि आप आरक्षण का जो दायरा बिहार में बढ़ा उसको नौवीं अनुसूची में डालिए, आप चुप, आपकी चुप्पी आपराधिक। जब हम कहते हैं जातिगत जनगणना कराओ पूरे देश में, आप चुप, आपकी चुप्पी आपराधिक। तो प्रधानमंत्री जी किसको मुगालते में रख रहे हैं? इन मुद्दों पर जवाब दीजिए। तेजस्वी जी को धमकी दे करके आप अपने को एक्सपोज कर रहे हैं, आप हमारी न्यायालयों पर टिप्पणी कर रहे हैं, आप ये कह रहे हैं कि मुखे कानून छो, जो हम चाहेंगे वही होगा। तो इस पर विराम बिहार की जनता और देश की जनता लगाएगी। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि जब आप कहते हैं ना कि धार्मिक आधार पर, तो प्रधानमंत्री जी झूठ मत बोलिए।
जिस राज्य के आप दो दशक से ज्यादा मुख्यमंत्री रहे हैं, वहां की लिस्ट है कि मुस्लिम कम्युनिटी की कौन कौन जातियों को आरक्षण है, ये आपके समक्ष। क्यों झूठ, क्यों देश को तोड़ रहे हैं, ध्रुवीकरण कर रहे हैं? मंडल कमीशन की रिपोर्ट नहीं पड़ी। देश के प्रधानमंत्री को इतनी अज्ञानता नहीं होनी चाहिए। इतना अज्ञानी प्राइम मिनिस्टर जो झूठ पे ही काम करे वो नहीं चाहिए। अंत में मैं यही कहूंगा कि प्रधानमंत्री जी, रघुपति राघव राजा राम, सबको सन्मति दे भगवान, लेकिन सबसे पहले आपको जरूरत है।
तो सुना आपने, ये राजनीति है, राजनीति में वार पलटवार तो होते रहते हैं, क्योंकि अब आखिरी चरण का दंगल बाकी है। छह चरणों का चुनाव संपन्न हो चुके हैं। आखिरी चरण में तमाम सारी राजनीतिक पार्टियां जो भी हैं, चाहे मौजूदा केंद्र सरकार की हो या विपक्ष की हो, अपनी पूरी ताकत झोंकने में लगी हुई हैं। वहीं उत्तर प्रदेश हो, बिहार हो या जो भी राज्य में अभी चुनाव बचे हैं, सबकी निगाहें आखिरी चरण पे है, सातवें चरण के चुनाव पर है जो एक जून के होने हैं। और इस सीट पर जितने लोग अपनी जितनी जीत दर्ज कर सके, क्योंकि ये आखिरी चुनाव है, उसके बाद चार जून को परिणाम आएंगे और चार जून को पता चल जाएगा कि इस बार किसकी सरकार बन रही है। कोई चार सौ का पार का नारा दे रहा है तो कोई वापस सत्ता में वापसी की तैयारी कर रहा है। खैर वो तो चार जून को पता ही चल जाएगा कि जनता किसे अपना मतदान दिया है और जनता ने किसे अपने सरकार चुना है। इस पूरे मामले पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में मैं जरूर बताएं। तमाम खबरों के लिए जुड़े रहें हमारे साथ और देखते रहें पंजाब केसरी डॉट कॉम। धन्यवाद।